गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज अपन स्पेशली बात करेंगे ALBERT STAIN की बात करेंगे अपन। पिछली क्लासेस के अंदर अपन ने स्पेशली देखा था ग्राम स्टेनिंग की अपन ने बात कर ली है। उसके बाद में अपन ने देखा था AFB staining, acid fast staining, जो अपन बात कर रहे थे कि स्पेशल जो है माइकोबैक्टीरियम जो होता है उसके लिए की जाती है, माइकोबैक्टीरिया वगैरह जो होता है उसको देखने के लिए की जाती है एएफबी स्टेनिंग। बात की थी उसके अंदर मेनली किसका रोल था, माइकोलिक एसिड। क्या होता है, माइकोलिक एसिड की अमाउंट जो होती है वो क्या होती है, ज्यादा होती है। तो देखिए आज अपन स्पेशल बात करने वाले हैं ALBERT STAIN की अपन बात करेंगे। ALBERT STAIN के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूं। ये एक ऐसी स्टेन है जिसके अंदर आपको वॉशिंग की आवश्यकता नहीं होती है। क्या नहीं होती है, वॉशिंग की आवश्यकता नहीं होती है। दूसरी बात यह है ALBERT STAIN जो होती है वो मेनली कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया या कॉर्नी बैक्टीरियम जो होते हैं उनके लिए, यार्सिनिया पेस्टिस, इस तरह के जो बैक्टीरिया है जिनके साइटोप्लाज्म के अंदर मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स होते हैं। क्या होते हैं, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स होते हैं। तो उन बैक्टीरिया को आइडेंटिफाई करने के लिए, उन बैक्टीरिया को देखने के लिए अपन क्या यूज करते हैं, ALBERT STAINING अपन यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, ALBERT STAINING अपन यूज करते हैं। और इस स्टेन के अंदर जो आपका बैक्टीरिया होता है वो क्या होता है, ग्रीन कलर का दिखाई देता है। कैसे दिखाई देता है, ग्रीन कलर का दिखाई देता है। और इसके अलावा जो आपका मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स जो होते हैं वो मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स ब्लूइश ब्लैक आपको क्या होते हैं, दिखाई देते हैं। तो ये चीज आप स्पेशल ध्यान रखना कि कौन से बैक्टीरिया को देखने के लिए आप जो है ALBERT STAINING यूज करते हैं। दूसरी बात ये ध्यान रखना कि ALBERT STAINING मेनली उस बैक्टीरिया के लिए काम में ली जाती है जिनके अंदर मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। उनको आइडेंटिफाई करने के लिए आप क्या यूज करते हैं, ALBERT STAINING आप यूज करते हैं। एक चीज आपको स्पेशल और ध्यान रखना है कि इस स्टेनिंग के अंदर आपको जो है जैसे आप कोई स्टेन आप डालेंगे, डालने के बाद में अपन जो है यहां पर क्या नहीं करते हैं, आप वॉश नहीं करते हैं। क्या नहीं करते हैं, वॉश नहीं करते हैं। क्या नहीं करते हैं, वॉश नहीं करते हैं। आप जो है टिश्यू पेपर या ब्लोटिंग पेपर की सहायता से अपन क्या करते हैं, इस स्मेयर को ड्राई करते हैं। स्मीयर को क्या करते हैं? ड्राई करते हैं। तो ये स्पेशल चीजें जो है आपको इस स्टेनिंग के लिए स्पेशल ध्यान रखना है। अब अपन देखो अपने टॉपिक पे चलते हैं। आपको यहाँ पर देखो जो दिखाई दे रहा है ALBERT STAINING जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, इसके अंदर आप देखिए क्या है मामला। यहाँ पर आपको पीछे बैकग्राउंड के अंदर ये जो बैक्टीरिया जो आपको दिखाई दे रहे हैं वो बैक्टीरिया हमारे कौन से बैक्टीरिया है? वो है कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थेरी। आप ध्यान रखना कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थेरी जो होते हैं वो कैसे दिखाई देते हैं? चाइनीज लेटर के समान दिखाई देते हैं। कैसे दिखाई देते हैं? चाइनीज लेटर के समान, चाइनीज लेटर के समान दिखाई देते हैं। जैसे मान लीजिए ऐसे वी की तरह दिखाई देते हैं, या फिर एल की तरह दिखाई देते हैं, या फिर इनके बीच में किसी तरह का क्या होता है, एंगल होता है। तो इस तरह से ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये चाइनीज लेटर के समान जो आपको दिखाई दे रहे हैं वो कौन से बैक्टीरिया है? कॉर्नी बैक्टीरिया है। कौन से बैक्टीरिया है? कॉर्नी बैक्टीरिया है। आपको देखो यहाँ दिखाई दे रहा है कि ये बैक्टीरिया जो है वो कैसे नेचर का है? बेसिलाई नेचर का है। कैसा है? बेसिलाई नेचर का है। और साथ में आपको ये जो दिखाई दे रहे हैं वो क्या है? क्रोमेटिन, आप सॉरी मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स है। क्या है ये आपके? मेटा, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स। क्या है ये? मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स। ये ही हमारी स्पेशल चीज है जो आपको ध्यान में रखनी है कि मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स जो है उनको स्पेशली देखने के लिए आप कौन सी स्टेनिंग करते हैं? अल्बर्ट स्टेन करते हैं। कौन सी स्टेन करते हैं आप? अल्बर्ट स्टेन करते हैं। और देखो जो आपका बैक्टीरिया है, कॉर्नी बैक्टीरिया जो है आपको कौन से कलर में दिखाई दे रहा है? ग्रीन कलर के अंदर दिखाई दे रहा है। कौन से कलर में दिखाई दे रहा है? ग्रीन कलर के अंदर दिखाई दे रहा है। तो आप स्पेशली ध्यान रखना कि जो अल्बर्ट स्टेन है वो बैक्टीरिया जिनके अंदर मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स, और मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स का जो दूसरा नाम है वो क्या है? वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स है। क्या है? वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स है। क्या है भाई? वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स है। तो आप हमेशा ये ध्यान रखना कि आपका जो, अ, बैक्टीरिया है जैसे कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया वगैरह है, यार्सिनिया पेस्टिज है, उनके अंदर क्या होते हैं? मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स होते हैं। तो इस तरह की जो आपके ग्रेन्यूल्स हैं जिनको आप क्या कहते हैं? वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स हैं, उन्हीं को देखने के लिए कौन सी स्टेनिंग आप काम में लेते हैं? अल्बर्ट स्टेन आप काम में लेते हैं। क्या काम में लेते हैं आप? ALBERT STAIN. एक कलर आपको स्पेशल ध्यान रखना है।
कि इस स्टेनिंग के अंदर जो बैक्टीरिया है वो कैसे कलर का दिखाई देता है, आपको ग्रीन कलर का दिखाई देता है। और जो वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स हैं, वो वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स जो होते हैं वो किस कलर में दिखाई देते हैं, आपको ब्लूइश ब्लैक दिखाई देते हैं। कैसे दिखाई देते हैं? ब्लूइश ब्लैक आपको दिखाई देते हैं। अब देखो स्टूडेंट, यहाँ पर आपको बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज है वो अपन ने यहाँ पर देखी है। ये बैक्टीरिया जो है चाइनीज लेटर के समान होते हैं, या इनके बीच में क्या होता है, एंगल होता है। इनके बीच में क्या होता है, एंगल होता है। तो इस तरह की ये बैक्टीरिया जो है आपके पड़े हुए होते हैं और साथ में इनके पास में क्या होते हैं, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स, या जिनको आप क्या कहते हैं, वॉलेटिन ग्रेन्यूल्स कहते हैं। आप क्या कहते हैं, आप वॉलेटिन ग्रेन्यूल्स आप कहते हैं। आगे देखो स्टूडेंट्स, आपको अब जो है इसका सब कुछ आपको इजीली समझ में आ जाएगा। आप देखिए यहाँ पर जो है अपन बात कर रहे हैं, अपन क्या बात कर रहे हैं यहाँ पर कि ALBERT STAINING जो है वो मेनली किसके लिए काम में ली जाती है, कॉर्नी बैक्टीरिया। किसके लिए काम में ली जाती है, कॉर्नी बैक्टीरिया। और यही हमारा क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। यही हमारा क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। कॉर्नी बैक्टीरिया हो गया। इसके अलावा यार्सिनिया पेस्टीज, कौन सा बैक्टीरिया, यार्सिनिया पेस्टीज, इनके अंदर भी क्या प्रेजेंट होते हैं, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स। एक चीज आप लोग ध्यान रखना, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स को और क्या कहते हैं आप, वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स भी कहते हैं। आप क्या कहते हैं, वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स के नाम से भी आप जानते हैं। तो इस तरह जो मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स वगैरह जो है, जिन भी बैक्टीरिया के अंदर ये प्रेजेंट होते हैं, उनको देखने के लिए आप कौन सी स्टेनिंग यूज करेंगे, ALBERT STAINING आप यूज करेंगे। ठीक है, तो ये स्टेनिंग मेनली जो है कॉर्नी बैक्टीरिया डिप्थीरिया और जो दूसरे कॉर्नी बैक्टीरिया है उनको देखने के लिए स्पेशल काम में ली जाती है। ठीक है भाई, और अगर अपन बात करें मेनली जो है वॉल्यूटिन ग्रेन्यूल्स और <coughs> मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स, तो इन बैक्टीरियाज को अपन देखने के लिए स्पेशली अल्बर्ट स्टेन आप क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो आपका पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है वो ये बनता है कि अल्बर्ट स्टेन जो है वो किसके लिए काम में ली जाती है। आगे देखिए भाई, आगे देखते हैं, नेक्स्ट अपन बात करते हैं। आगे देखिए आप, अब बात आती है कि इसके लिए रिक्वायरमेंट की किस किस चीज की हमें रिक्वायरमेंट होती है। तो देखो अपन बात करें कि इस स्टेनिंग के लिए जो है आपको क्या चाहिए, स्टेनिंग रेक चाहिए। आपको क्या चाहिए, आपको स्टेनिंग रेक चाहिए। इसके अलावा जो है आपको कुछ स्टेन चाहिए। दो प्रकार के अपन स्टेन काम में लेंगे। पहला आपका रहेगा अल्बर्ट्स स्टेन फर्स्ट। क्या यूज करेंगे आप? ALBERT STAIN FIRST। और फिर आप क्या काम में लेंगे? ALBERT STAIN, ALBERT STAIN SECOND। तो दो स्टेन आप यहाँ पर ये यूज करेंगे। इसके अलावा जो देखो और क्या आप यूज करेंगे यहाँ पर, ब्लॉटिंग पेपर। क्या यूज करेंगे आप? ब्लॉटिंग पेपर भी आप यहाँ पर यूज करेंगे। इसके अलावा जो है आपको और क्या चाहिए? सिडार वुड ऑयल। क्या चाहिए आपको? सिडार वुड ऑयल, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर अपन बैक्टीरिया को जो ऑब्जर्व करेंगे वो किसमें करेंगे आप? हंड्रेड एक्स के अंदर करेंगे। किसमें करेंगे? हंड्रेड एक्स के अंदर करेंगे, जिसे आप क्या कहते हैं? ऑयल इमर्जन के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? ऑयल इमर्जन लेंस के नाम से आप जानते हैं। तो उसके लिए आपको क्या चाहिए? सिडार वुड ऑयल चाहिए। और पांचवें की अगर मैं बात करूं, आपको और क्या चाहिए यहाँ पर? माइक्रोस्कोप चाहिए। क्या चाहिए आपको? माइक्रोस्कोप। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखना आप कि यहाँ पर इस स्टेन को परफॉर्म करने के लिए आपको स्टेनिंग रेक चाहिए और आपको स्मेयर बनाना है तो उसके लिए आपको क्या चाहिए? स्लाइड भी आपको चाहिए। क्या चाहिए आपको? स्लाइड भी चाहिए आपको। तो स्टेनिंग रेक आ गई, स्टेनिंग आपके स्टेन आ गए, स्टेन रिएजेंट क्या आ गए आपके? स्टेन रिएजेंट, जिसमें अल्बर्ट सॉल्यूशन फर्स्ट और ALBERT STAIN SECOND। Blotting paper चाहिए ड्राई करने के लिए, सिडार वुड ऑयल चाहिए क्योंकि हमें किसमें देखना है, इनको हंड्रेड एक्स के अंदर देखना है। और आपको क्या चाहिए? माइक्रोस्कोप चाहिए। आप देखो रिएजेंट में पहला रिएजेंट है आपके पास में अल्बर्ट स्टेन। तो पहला देखो आप अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट कौन सा है? ALBERT STAIN FIRST। Composition आप स्टूडेंट स्पेशली ध्यान रखना क्योंकि कई बार हमारा एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो किस पर बेस्ड होता है? कंपोजिशन बेस्ड होता है। तो पहला देखो इसके अंदर क्या है, टोलुडीन ब्लू अपन यूज करेंगे। कितना यूज करेंगे टोलुडीन ब्लू? 0.15 ग्राम। दूसरा आप क्या यूज करेंगे? मेलचेट ग्रीन यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? मेल-, मेलचेट ग्रीन, वो कितना रहेगा आपका? 0.20 ग्राम। तीसरे की अगर मैं बात करूं क्या चाहिए आपको? Glacial acetic acid. Glacial acetic acid कितना काम में लेंगे आप? 1 एम एल आपको यूज करना है। चौथा देखिए अल्कोहल, 95% एथेनॉल जो है कितना आप यूज करेंगे? 2 एम एल के अराउंड। और डिस्टिल वाटर भाई आपका आपको पता है दो तीन तीन एम एल ये हो गया, तो 97 एम एल के अराउंड जो है आप क्या यूज कर लेंगे? डिस्टिल वाटर। तो उस डिस्टिल वाटर के अंदर इन सभी को अपन क्या कर देंगे? डिसोल्व कर देंगे। और डिसोल्व करने के बाद में आपके पास में क्या बन जाएगा?
अरे डिजोल्व करने के बाद में आपके क्या पास में क्या बन जाएगा, अल्बर्ट स्टेन बन जाएगा आपके पास में। और ये अल्बर्ट स्टेन जो है वो कौन सा है, अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट। अरे कौन सा है, अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट। आप यहाँ पर स्पेशल जो है, <clears throat> यहाँ पर जो है आप स्पेशली जो है आपको जो ध्यान रखना है, एक तो टॉलुडीन ब्लू आपका, malachite green, glacial acetic acid, 95% ethanol और क्या करना है आपको, डिस्टिल वाटर। तो इस तरह से आपका क्या बन जाता है, अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट बन जाता है। क्या बन जाता है, अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट बन जाता है। ठीक है भाई, तो आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत है, सागर कोई भी दिक्कत आती है, और भी जो बाकी स्टूडेंट्स हैं किसी भी तरह की दिक्कत आती है, आप कमेंट बॉक्स के अंदर आप मैसेज डाल दीजिएगा कि कई जैसे कई बार क्या होता है टेक्निकल इश्यू होता है, टेक्निकल इश्यू के अंदर जैसे मान लीजिए वॉइस वगैरह की दिक्कत हो सकती है और कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तुरंत आप कॉल या फिर जो है आप मैसेज कर दीजिए। तो ध्यान रखना आपके अल्बर्ट स्टेन के अंदर जो अपन बात कर रहे थे कि बैक्टीरिया जो है वो ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है, उसके लिए कौन काम कर रहा है आपका मेलचाइट ग्रीन। और जो टालुडीन ब्लू वगैरह जो है ये वॉलेटिन ग्रेन्यूल्स वगैरह है उनको स्टेन करने के लिए काम में आते हैं। तो ध्यान रखना अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट जो होता है वो किससे मिलकर बना हुआ होता है। आगे देखिए नेक्स्ट अपन बात कर रहे हैं दूसरा हमारे पास जो रिएजेंट है वो आपको क्या चाहिए, अल्बर्ट सेकंड। क्या चाहिए, अल्बर्ट सेकंड। अच्छा ध्यान रखना अल्बर्ट सेकंड को और क्या कहते हैं आप, अल्बर्ट्स आयोडीन सॉल्यूशन। क्या कहते हैं, अल्बर्ट्स आयोडीन सॉल्यूशन। अब इसको देखते हैं ये किससे मिलकर बना हुआ होता है, आयोडीन। आयोडीन कितना होता है भाई उसके अंदर, 2 ग्राम होता है। आयोडीन कितना होता है इसके अंदर, 2 ग्राम होता है। और पोटेशियम जो होता है, potassium iodide, potassium iodide, potassium iodide जो होता है वो आपका कितना होता है, 3 ग्राम होता है। कितना होता है, 3 ग्राम होता है आपका। और डिस्टिल वाटर जो है आप लगभग 300 ml के अराउंड आप यूज करते हैं। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखना आप स्पेशली कि अल्बर्ट स्टेन सेकंड जो होता है, जिसको आप अल्बर्ट्स आयोडीन सॉल्यूशन कहते हैं, उसमें आप जो है आयोडीन यूज करते हैं 2 ग्राम, पोटेशियम आयोडाइड आप यूज करते हैं 3 ग्राम, और डिस्टिल वाटर जो भी आप 300 ml के अराउंड आप यूज करते हैं। तो इस तरह से ये आपके मेनली दो प्रकार के अपन स्टेन आप यूज करते हैं, अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट और अल्बर्ट स्टेन सेकंड। हमारे ऑब्जेक्टिव एग्जाम के अंदर जो इंपॉर्टेंट हमें बात की बात कर रहा हूं जो मैं, तो वो ये है कि इसका आपको कंपोजिशन स्पेशली ध्यान रखना है कि अल्बर्ट स्टेन निम्न में से किससे मिलकर बना हुआ है, या अल्बर्ट स्टेन सेकंड निम्न में से किससे मिलकर बना हुआ है। तो ये आपको स्पेशली क्या करना है, ध्यान रखना है।
आगे देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो मैं बात कर रहा हूं वो आप लोग नेक्स्ट देख लीजिए। अब बात किसकी आती है, मेथड की बात आती है। किसकी बात आती है, मेथड की बात आती है। मेथड में देखो यहां पर एक आपको स्पेशल ध्यान रखना है कि यहां पर जो है अपन क्या नहीं करेंगे, वॉशिंग अपन नहीं करेंगे। क्या नहीं करेंगे, वॉशिंग। तो पहली स्पेशल बात है आपकी कि यहां पर हमें क्या नहीं करेंगे, वॉशिंग नहीं करेंगे। अब देखो यहां पर पहली जो आपकी बात है, पहली जो आपकी बात है वो क्या है, सबसे पहले आप क्या बनाएंगे, स्मेयर बनाएंगे। और स्मेयर बनाना मैंने आपको जो फर्स्ट क्लास थी ग्राम स्टेनिंग की उसके अंदर ही मैंने बता दिया था कि आप जो है किस तरह से आप क्या बनाएंगे, स्मेयर बनाएंगे। ठीक है भाई, आप स्मेयर बना लिया। स्मेयर बनाने के बाद आप उसे क्या करते हैं, फ्लेमिंग के द्वारा आप उसे क्या कर देते हैं, फिक्स कर देते हैं। क्या कर देते हैं, फिक्स कर देते हैं। अच्छा, फिक्स करने के दौरान ध्यान रखना है, क्या नहीं करना है आपको, ओवरहीट नहीं करना है। क्या नहीं करना है, ओवरहीट नहीं करना है। उसके बाद में आप क्या करेंगे, सबसे पहला जो आप स्टेन यूज करेंगे वो अल्बर्ट फर्स्ट स्टेन यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, अल्बर्ट फर्स्ट स्टेन जो है आप यूज करेंगे। और कितने मिनट के लिए आप रखेंगे, फाइव मिनट्स के लिए आप उसे क्या कर देंगे, रख देंगे। क्या कर देंगे आप, फाइव मिनट्स के लिए आप रख देंगे। फिर उसके बाद पांच मिनट के बाद आप उसे क्या कर देंगे, ड्रेन कर देंगे। आप क्या कर देंगे, ड्रेन ऑफ, अर्थात अल्बर्ट फर्स्ट स्टेन को आप क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे। स्पेशल क्या ध्यान रखना है, वॉशिंग नहीं करनी है। ठीक है भाई, आगे देखो नेक्स्ट में अब हम क्या डालेंगे, अल्बर्ट स्टेन सेकंड, जिसको आप आयोडीन सॉल्यूशन के नाम से भी आप जानते हैं। किस नाम से जानते हैं, आयोडीन सॉल्यूशन के नाम से भी आप जानते हैं। और उसके बाद में so as to cover it completely leave it for two minutes. कितने मिनट के लिए रखेंगे आप, टू मिनट्स के लिए आप रखेंगे। तो ध्यान रखना, सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, स्मेयर बनाएंगे। स्मेयर बनाने के बाद आप उसे फ्लेम के द्वारा आप उसे क्या करेंगे, फिक्स कर लेंगे। फिक्स करने के बाद में आप क्या करेंगे, सबसे पहले अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट डालेंगे। कितने मिनट के लिए रखेंगे, पांच मिनट के लिए। पांच मिनट के बाद आप उसे हटा देंगे। हटाने के बाद आप क्या डालेंगे, अल्बर्ट स्टेन सेकंड। कितने टाइम के लिए, टू मिनट के लिए। कितने टाइम के लिए, टू मिनट के लिए। उसके बाद उसे भी क्या कर देंगे आप, ड्रेन ऑफ कर देंगे। क्या कर देंगे, ड्रेन ऑफ कर देंगे। क्या ध्यान करना है आपको, विदाउट वॉशिंग, वॉशिंग नहीं करनी है। आगे देखो, blow dry the smear with the help of filter paper. अब फिल्टर पेपर की सहायता से जो आपका स्मेयर है उसे हम क्या कर लेंगे, ड्राई कर लेंगे। क्या कर लेंगे, ड्राई कर लेंगे। आगे देखो, एग्जामिनेशन जो है पहले ही मैंने बता दिया किसके अंदर अपन करेंगे, ऑयल इमर्जन लेंस के अंदर करेंगे। किसके अंदर करेंगे आप? ऑयल इमर्जन लेंस के अंदर। तो इस तरह से ये हमारा जो मेथड है वो क्या होता है, कंप्लीट होता है। तो आप ध्यान रखना, सबसे पहले स्मेयर बनाएँगे, उसको फिक्स करेंगे, अल्बर्ट स्टेन डालेंगे, पाँच मिनट रखेंगे, फिर उसके बाद में क्या करेंगे, अल्बर्ट स्टेन सेकंड डालेंगे, कितने मिनट के लिए रखेंगे, टू मिनट के लिए आप रखेंगे। फिर जो है आप ब्लोटिंग पेपर से उसे क्या कर लेंगे, ड्राई कर लेंगे, और हंड्रेड एक्स के अंदर अब आपकी जो स्लाइड है उसको हम क्या करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। क्या करेंगे, उसको ऑब्जर्व करेंगे। आगे देखिए नेक्स्ट जो चीज है हमारी, अब देखिए इंपॉर्टेंट नोट मैंने यहाँ पर मार्क भी कर रखा है कि स्टेनिंग के अंदर आप क्या नहीं करते हैं, वॉशिंग आप नहीं करते हैं, ठीक है। ओनली आप किससे ड्राई करते हैं, ब्लॉटिंग पेपर से। अब देखो हमारी जो रिजल्ट्स है वो क्या है, बैक्टीरिया जो है जैसे कि कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया है, कैसे कलर का दिखाई देगा, ग्रीन कलर का दिखाई देगा। मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स जिसको और क्या कहते हैं आप, वॉलेटिन ग्रेन्यूल्स, कैसे दिखाई देंगे, ब्लूइश ब्लैक दिखाई देंगे। आप कैसे दिखाई देंगे, ब्लूइश ब्लैक आपको ऑब्जर्व होंगे। तो आप यहाँ पर ध्यान रखना स्पेशली कि कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया हो गया, दूसरे कॉर्नी बैक्टीरिया हो गया, और यार्सिनिया पेस्टीज, यार्सिनिया पेस्टीज। तो इस तरह की जो बैक्टीरिया है जिनके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स होते हैं। क्या पाए जाते हैं, मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स या वोलेटिन ग्रेन्यूल्स होते हैं। उन बैक्टीरिया को जो है आप देखने के लिए कौन सी स्टेनिंग काम में लेते हैं आप, अल्बर्ट स्टेन आप काम में लेते हैं। तो हमारे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं इसके कि अल्बर्ट स्टेन किसके लिए काम में ली जाती हैं, कौन-कौन से बैक्टीरिया जो है अल्बर्ट स्टेन के द्वारा ऑब्जर्व किए जाते हैं, कौन सा बैक्टीरिया जो है अल्बर्ट स्टेन के द्वारा ऑब्जर्व नहीं किया जा सकता है, और इसके अंदर कौन-कौन से आप रिएजेंट्स आप यूज करते हैं, अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट और सेकंड, इनका कंपोजिशन क्या होता है, और स्टेप दे सकता है, स्टेप में कैसे दे सकता है। सबसे पहले आपने क्या किया कि जो आपका जो आपका स्मेयर है उसको आपने क्या कर लिया, स्टेन को आपने स्टेन जो है सॉरी सबसे पहले आपने जो स्मेयर बनाया उसको फिक्स किया, अल्बर्ट स्टेन फर्स्ट डाला, फिर बीच में उसने वॉशिंग डाल दी, फिर उसके बाद में अल्बर्ट सेकंड डाला। तो आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर आप क्या नहीं करते हैं, वॉशिंग नहीं करते हैं। तो इस तरह से आपके ऑप्शंस आपके बन सकते हैं। और पहले ही मैंने बता दिया कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया जो है वो चाइनीज लेटर के समान दिखाई देता है, चाइनीज लेटर के समान दिखाई देता है, और साथ में उसके जो मेटाक्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स है वो ब्लूइश ब्लैक दिखाई देते हैं। खुद बैक्टीरिया कैसा दिखाई देता है, ग्रीनिश कलर का दिखाई देता है, जो मेलचेट ग्रीन की वजह से आता है। ठीक है, तो सभी को समझ में आया होगा कि अल्बर्ट स्टेन क्यों की जाती है, किसके लिए की जाती है, कौन-कौन से रिएजेंट जो है इसके अंदर यूज किए जाते हैं। Thank you.